हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की क्लास में। और आज हम पढ़ने वाले हैं caliper. Caliper आप देख रहे हैं तीन टाइप के बनाए हुए हैं, आउटसाइड, इनसाइड और Jenny caliper. अब हम इसके उपयोग जानते हैं कि इन caliper का उपयोग क्या होता है। Outside caliper, outside caliper भी दो प्रकार के आते हैं, एक फर्म जॉइंट, एक स्प्रिंग जॉइंट। इनमें अंतर क्या होता है? फर्म जॉइंट में यहाँ रिपीट पीवेट के द्वारा ये दोनों लेग जुड़े हुए होते हैं। ये पीवेट के साथ में एक स्प्रिंग लगी होती है, स्प्लिट स्प्रिंग होती है। ये ये जो होती है ये स्प्लिट स्प्रिंग होती है, ये दबा पकड़ के रखती है इसको। इसको एक स्क्रू और नट की सहायता से एडजस्ट किया जाता है। इसको हम हाथ से एडजस्ट करते हैं, इसको स्क्रू और नट की सहायता से एडजस्ट करते हैं। कोई भी माप लेना हो, आगे पीछे करना हो, तो ये स्क्रू से आगे पीछे हो जाता है। अब इसके उपयोग, इसकी मोटाई, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और कोई भी बेलनाकार वस्तु है जिसका बाहरी व्यास इससे ले सकते हैं। इसको outside caliper इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये बाहर का माप लेता है, बाहर माप भी होता है। ये ये हो गया outside caliper. अब हो गया inside caliper. Inside caliper इसके विपरीत, मतलब अंदर, मतलब आंतरिक मापन होता है इससे। अब कोई भी जॉब है जिसमें जैसे ये ग्रुप बना हुआ है, स्लॉट बनी हुई है, इसका हमको चौड़ाई नापना हो तो इससे हम मेज़रमेंट लेते हैं। उसके बाद कोई सिलेंडर या बेलनाकार वस्तु है खोखली, उसके अंदर का व्यास लेना हो तो इसका काम होता है। तो इससे कोई भी जॉब का आंतरिक मापन लेना, मेज़रमेंट ले सकते हैं। और वो मेज़रमेंट हम कैसे चेक करते हैं? ये इनडायरेक्ट मेज़रमेंट होते हैं। इसमें इनडायरेक्ट मेज़रमेंट मतलब ये अप्रत्यक्ष मापी है। प्रत्यक्ष मापी में कौन कौन आता है जिसमें डायरेक्ट मेजरमेंट अपने को दिखता है? Vernier caliper, vernier height gauge और माइक्रोमीटर। उनके अपन जो भी जॉब है उसको हम नापते हैं तो उसमें डायरेक्ट मेजरमेंट दिखता है। लेकिन इसमें कोई स्केल तो बना नहीं है, ना मेजरमेंट बना है, कोई कुछ भी नहीं छपा हुआ है। तो इसका मेजरमेंट हम स्टील रूल की सहायता से चेक करते हैं, स्केल की सहायता से। जैसे ये ये हमने इसका मेजरमेंट लिया, मापन लिया और ये नाप लिया, इस टाइप से नापते हैं। इसमें कोई भी माप का है ना, हम ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं मापन का कि ये इतनी चौड़ी वस्तु है तो दूसरी भी उतनी चौड़ी वस्तु है, अपन अगर देखना चाहें तो जॉब को। उसके बाद आता है Jenny caliper. Jenny caliper को तीन अन्य नामों से जाना जाता है, जैसे हर्मोफ्राइट caliper, odd leg caliper और लेग एंड point caliper, और इसको कभी-कभी लंगड़ा caliper भी बोलते हैं। इसके क्या उपयोग है? अब इसका उपयोग ये है कि ये कोई जॉब है उसके समानांतर लाइन खींचने के, ये समानांतर लाइन खींचने के काम आता है। इसमें भी एक लेग होती है, दोनों लेग होती है, लेकिन एक लेग में एक ये निडल लगी होती है, ये निडल एडजस्टेबल रहती है। इसको हम जॉब के हिसाब से ऊपर नीचे करते हैं। यहाँ ये एडजस्टेबल नट लगा रहता है और ये पीवेट लगी होती है यहाँ पे इसमें, ठीक है। और इससे हम समानांतर लाइन खींच सकते हैं। और कोई जॉब है, जैसे कोई जॉब है उससे हम रेखी, जैसे ये वर्गाकार है, ठीक है, तो ये यहाँ पे इसका पॉइंट रख के यहाँ से अपन ये ऐसी रेखा खींच सकते हैं अगर खींचना चाहें तो। ये आप चित्र के माध्यम से देख लीजिएगा। उसके बाद Jenny caliper से हम कोई भी ठोस रॉड है उसका अगर हमको केंद्र सेंटर निकालना हो तो इसके लिए चार चाप काटते हैं अपन, ये इस टाइप की, ठीक है। उसके बाद स्टील रूल की सहायता से ये लाइन खींच लेते हैं ऐसे, और ये सेंटर निकल आता है, ये इस काम आती है। उसके बाद इसकी धातु, ये माइल्ड स्टील और हाई कार्बन स्टील, ये दो टाइप के उपयोग, वो दो टाइप की धातु में आते हैं। माइल्ड स्टील का अगर होगा मृदु इस्पात का, तो इसको हार्ड एंड केस किया जाएगा इसके पॉइंट को, क्योंकि ये जो बार बार अपन उपयोग करते हैं तो ये घिस जाते हैं, ये जल्दी ख़राब ना हो इसलिए इसको केस हार्ड केस किया जाता है, ठीक है। और अगर जैसे ये हाई कार्बन स्टील के हैं तो इसको हार्ड और टेम्पर किया जाता है। दोनों धातुओं को अलग अलग प्रक्रिया होती है, हार्ड और केस किया जाता है माइल्ड स्टील को, और हाई कार्बन स्टील को हार्ड और टेम्पर किया जाता है। उसके बाद आते हैं हम इसके साइज पर। ये क्या होता है, इसकी जो पीवेट है, पीवेट और ये पॉइंट, इससे इसकी हाइट, इसके साइज का पता लगता है अपने को। जैसे ये 150 फिफ्टी एम एम, two hundred M M, three hundred M M, अलग अलग साइजों में आता। और इसकी मेन बात, इसकी जो परिशुद्धता है वो परिशुद्धता 0.5 एम एम होती है। ये इसकी इतनी परिशुद्धता में नापता है, क्योंकि ये डायरेक्ट मेजरमेंट तो दिखा नहीं रहा, इनडायरेक्ट दिखा रहा है, तो उसके बाद अपने को स्केल की सहायता लेनी पड़ती है, इसलिए इसमें 0.5 एम एम परिशुद्धता होती है। उसके बाद हम आते हैं सावधानियों पे। सावधानियों में गिरने से बचाना चाहिए। ये पीवेट लगी होती है, ये स्प्रिंग लगी होती है, ये ख़राब ना हो जाए। अगर जैसे गिर जाएगा तो ख़राब भी हो सकता है, या फिर ये जो लेग्स हैं ये आड़े तिरछे भी हो सकते हैं। उसके बाद कटिंग टूल के साथ नहीं रखना चाहिए, क्योंकि कटिंग टूल के साथ रखेंगे तो ये ख़राब हो सकते हैं। तीसरा, ये जो फर्म जॉइंट वाला है, इसको फर्म जॉइंट भी बोलते हैं और हिंदी में दृढ़ जोड़, ठीक है, और इसको स्प्रिंग जोड़ हिंदी में बोलते हैं। इसके हिसाब से इसको मतलब जब अपन उपयोग करते हैं तो ज़्यादा तेज़ी से या फास्ट ताकत से यूज़ नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये क्या है, इसकी पीवेट है ना, ये अगर ढीली हो गई तो फिर ये क्या है, इसका मेज़रमेंट सही नहीं आएगा। इसलिए ये सावधानियाँ भी रखनी चाहिए। और आपको आगे अगर और वीडियो देखना है iti से संबंधित तो हमारे Patel Institute को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।